सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और asset yogi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कोरोना सिचुएशन की वजह से लॉकडाउन चल रहा है, इसी वजह से हमने कुछ टाइम तक वीडियोस नहीं बनाए थे, लेकिन मैं अब अपने घर से ही वीडियोस बनाऊंगा। और कोरोना से रिलेटेड, यानी कि क्योंकि अब इकोनॉमिक स्लोडाउन चल रहा है, तो उससे रिलेटेड ही मैंने सोचा कि एक वीडियो आपके लिए तैयार किया जाए। और जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफी ज्यादा इस पे कंफ्यूजन भी है, लोगों को इसका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं होता है। और ये टॉपिक कौन सा है, मैं बात कर रहा हूं Short Selling की। Short Selling होती क्या है? देखिए, नॉर्मली लोग Stock Market में पैसा कैसे कमाते हैं? बाई लो सेल हाई, ये तो सबको ही पता है। कोई भी चीज आप सस्ते में खरीदिए और महंगे में बेच दीजिए, तो जो उसका बीच का डिफरेंस होता है वो आपका मुनाफा हो जाता है। लेकिन वहीं मैं अगर आपको कहूं कि अगर कोई चीज नीचे जा रही है, यानी कि उसका प्राइस नीचे जा रहा है, जैसे आज की सिचुएशन चल रही है, उसमें भी आप मुनाफा कमा सकते हैं, तो डेफिनेटली ये पॉसिबल है। और इसी को हम कहते हैं Short Selling. जो नॉर्मल बाइंग होती है उसमें तो स्टॉक जब नीचे से ऊपर जाता है, आप नीचे पे खरीद लेते हैं, आप स्टॉक को खरीदते पहले हैं, बेचते बाद में हैं, तो जो डिफरेंस आता है वो आपका प्रॉफिट हो जाता है। Short Selling के अंदर एकदम उल्टा हो जाता है, आप स्टॉक को बेचते पहले हैं और आपको लगता है क्योंकि वो स्टॉक नीचे जाएगा तो आप बेच पहले देंगे और खरीदेंगे बाद में, तो आपका जो सेलिंग प्राइस है वो हाई हो गया और बाइंग प्राइस आपका लो हो गया। इस वजह से भी आपका मुनाफा बनेगा, वही होगा आपका Short Selling का प्रॉफिट। तो इस कंसेप्ट को करेंगे हम दो पार्ट्स में। पहले पार्ट में हम कंसेप्ट क्लियर करेंगे। इस वीडियो में मैं पूरे कंसेप्ट की बात करूंगा, Short Selling Long Term में और शॉर्ट टर्म में दोनों में कैसे की जा सकती है। सेकंड वीडियो में मैं आपको एक्चुअल Live Demo दिखाऊंगा कि हम एक्चुअली प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं। तो दोनों पार्ट्स को आप जरूर देखिएगा। ये कंसेप्ट मैं आपको फिर से बता दूं, अच्छे से क्लियर नहीं होता है लोगों का, तो आप ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Master Investor Series को आप जरूर चेकआउट कीजिए। यूट्यूब पे ही हमारी प्लेलिस्ट है जिसके अंदर हमने स्टॉक्स के ऊपर काफी डिटेल में सारे कॉन्सेप्ट्स डिस्कस करे हैं। लिंक्स नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ में अगर आप Stock Market के अंदर नए हैं तो आपको Demat Account कहाँ खुलवाना है, ट्रेडिंग अकाउंट कहाँ खुलवाना है, उसके लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सारी रिकमेंडेशंस के। तो चलिए क्विकली वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब Short Selling का कंसेप्ट समझाने से पहले ही मैं आपको क्लियर कर दूं कि इसके अंदर रिस्क हो सकता है, तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए कि कोई भी ट्रिगर हो, जब भी आप किसी स्टॉक को सोच रहे हैं कि वो नीचे जाएगा तो आपको उसका ट्रिगर बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो ये ट्रिगर क्या हो सकता है, इसके दो मेन रीजन हो सकते हैं। पहला, मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि 2008 के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, सब प्राइम क्राइसिस आया था, ओवरऑल स्टॉक मार्केट्स डाउन हो गई थी, तो वहां पे अच्छे-अच्छे शेयर्स भी डाउन हो गए थे। और आज की डेट में अगर हम बात करें 2020 में कोरोना सिचुएशन की वजह से भी वर्ल्ड ओवर क्राइसिस आया हुआ है और उसकी वजह से स्टॉक मार्केट्स डाउन हो गई हैं।
बहुत सारे स्टॉक्स जो अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं वो भी डाउन हो गए हैं। तो ऐसे केस में आपको एक ट्रिगर मिल जाता है, आपको लगता है किसी स्टॉक के अंदर बहुत ज्यादा नीचे गिरावट आ सकती है तो उसके अंदर आप Short Selling कर सकते हैं। दूसरा हो सकता है किसी इंडिविजुअल स्टॉक के अंदर ही कोई प्रॉब्लम हो, हो सकता है उसकी कुछ अर्निंग्स डाउन रिपोर्ट हुई हो, हो सकता है कोई नेगेटिव न्यूज आई हो। फॉर example पास्ट में पिछले दो तीन सालों से बैंक्स के अंदर एनपीएस की प्रॉब्लम चल रही थी, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की प्रॉब्लम चल रही थी। इसी तरह अलग-अलग सेक्टर में या किसी पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर कोई प्रॉब्लम हो सकती है और कोई अगर नेगेटिव न्यूज आती है फॉर example किसी पर्टिकुलर डे के अंदर, उस दिन भी आप Short Selling कर सकते हैं। तो यहां पे आपका एनालिसिस और थोड़ा सा लक दोनों ही काम करता है। जैसे एनीवे Stock Market के अंदर वैसे भी थोड़ा सा लक तो फैक्टर होता ही है। चलिए अब हम कंसेप्ट समझने के लिए सीधा अपने ब्लैक बोर्ड की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो हम नॉर्मल बाइंग समझ लेते हैं, नॉर्मल बाइंग में कैसे पैसा बनता है। यहाँ पे एक मान लीजिए बायर है, एक सेलर है। यहाँ पे ये बायर पैसे देगा सेलर को और सेलर शेयर्स ट्रांसफर कर देगा बायर को। सेलर के डीमैट अकाउंट से बायर के डीमैट अकाउंट में शेयर्स आ जाएंगे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस कैसे होगा। मान लीजिए कोई शेयर अभी थ्री फिफ्टी रुपीज का है और लेट से तीन महीने बाद वो यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस कैसे कैलकुलेट होगा वो समझ लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो तीन सौ पचास रुपए पे बाई करना होगा, तो ये जो बायर है ये तीन सौ पचास रुपए पे इस शेयर को बाई करेगा। आज की डेट को मैं जीरो डेट मान लेता हूं और लेट से तीन महीने बाद ये चार सौ रुपए का शेयर हो जाता है, तो इसका यहाँ पे सेल करेगा अगर ये चार सौ रुपए पे, तो पचास रुपए का बायर का प्रॉफिट हो जाएगा तीन महीने के बाद। और लेट से मार्केट अगर उल्टी चली जाती है, बायर के हिसाब से नहीं जाती है और पचास रुपए नीचे चली जाती है, तीन सौ रुपए पे चली जाती है, तो तीन महीने बाद ये सेल करेगा तो बायर का पचास रुपए का लॉस हो जाएगा। तो ये तो देखिए बहुत ही कॉन्सेप्ट क्लियर है, नॉर्मल बाइंग तो हमें समझ में आती है। Short Selling के अंदर एकदम उल्टा हो जाता है। अभी मैं थोड़े से Long Term की बात कर रहा हूं, मैं इंट्राडे यानी कि जो सिंगल डे के अंदर जो ट्रेडिंग होती है उसकी बात नहीं कर रहा हूं, थोड़े से लंबे टाइम की बात कर रहा हूं। तीन महीने का ही हम पीरियड मान के चलते हैं। सिमिलरली ये पीरियड ज्यादा भी हो सकता है। तो Short Selling में देखिए समझिए होता क्या है। तीन सौ पचास रुपए पे अगर ये जो सेलर है, अभी हम यहाँ पे सेलर की बात कर रहे हैं, अगर सेलर को लगता है, किसी भी आदमी को ये लगता है कि आने वाले टाइम में ये स्टॉक नीचे जाएगा, तीन महीने बाद ये स्टॉक नीचे जाना चाहिए, उसको कोई क्राइसिस दिख रहा है, तो वो क्या करेगा, वो तीन सौ पचास रुपए पे इस स्टॉक को सेल करना चाहेगा। और अगर उसका जो प्राइस वो सोच रहा था कि तीन सौ रुपए का तीन महीने बाद आ जाता है, तो डेफिनेटली उसका वहां पे पचास रुपए का फायदा हो जाएगा और वो उस स्टॉक को तीन महीने बाद बाई कर लेगा। अब देखिए ये बहुत ही सिंपल सिचुएशन हो जाती अगर ये वाले जो स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूं ये सेलर के पास ऑलरेडी हैं उसके डीमैट अकाउंट में, तब तो ये सेलिंग काफी आसान हो जाती है। लेकिन वो बेट करना चाहता है कोई भी बंदा, उसके पास स्टॉक्स हैं ही नहीं, फिर भी वो बेटिंग करना चाहता है, तो वो कैसे कर सकता है?
तो उसको हम कहते हैं शॉर्ट सेलर। जिस बंदे के पास वो shares हैं ही नहीं उसे हम कहेंगे शॉर्ट सेलर। तो यहां पे अगर शॉर्ट सेलर का बेट ठीक हो जाता है तो पचास रुपए का उसका बेनिफिट हो जाएगा साढ़े तीन सौ से, क्योंकि अब तीन सौ रुपए का आ गया, उसने सेल किया साढ़े तीन सौ रुपए पे और बाई किया तीन सौ रुपए पे, तो उसका डिफरेंस हो गया पचास रुपए, जो उसका मुनाफा हो गया। ये प्रैक्टिकली कैसा होता है ये अभी हम जल्दी ही समझेंगे। अब देखिए शॉर्ट सेलर के पास तो यहाँ पे shares हैं ही नहीं, तो ये shares लाएगा कहां से? अब बायर को तो ये shares चाहिए ही चाहिए, क्योंकि बायर को तो तीन दिन के बाद डिलीवरी होनी ही होनी है, तो ये shares लाएगा कहां से? तो इसके लिए एक कॉन्सेप्ट होता है जिसे हम कहते हैं Securities Lending and बोरोइंग। तो यहां पे एक लेंडर जिसके पास मान लीजिए कुछ स्टॉक्स ऑलरेडी हैं उसके Demat Account में, वो इसको उधार दे सकता है। तो लेंडर से ये उधार लेगा, shares यहां से इसको लेंडर से मिल जाएंगे और ये वाले shares बायर के पास पहुंच जाएंगे। तीन दिन के पहले पहले ये काम हो जाएगा। और ये जो लेंडर है इसको इंटरेस्ट मिलेगा कुछ ना कुछ। अब ये जो SLB का जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूं ये आपका ऑपरेट होता है SLB Account से, जिसे हम कहते हैं Security Lending and borrowing account. और ये वाली जो फैसिलिटी है ये काफी सारे ब्रोकर्स के पास होती है। अभी हम जैसे सेकंड पार्ट के अंदर Zerodha का Live Demo देखेंगे तो Zerodha के अंदर भी आप ये SLB Account खुलवा सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं ये जो SLB फैसिलिटी है ये ज्यादा इंडिया में यूज नहीं होती है। इसके अंदर थोड़ी सी आप ये मान के चलिए लिक्विडिटी कम होती है। तो यहाँ पे होगा क्या, ये जो लेंडर है ये इसको तीन महीने के लिए shares उधार दे देगा और बदले में वो कहेगा कि आप मेरे को तीन महीने के लिए दस रुपए पर शेयर, लेट्स से वो कहता है मुझे दस रुपए पर शेयर का इंटरेस्ट चाहिए और मुझे नहीं पता आपको लॉस हो या फायदा हो। जैसे कि आप बैंक से पैसा उधार लेते हैं, यहाँ पे आप shares उधार ले रहे हैं किसी लेंडर से। तो I hope आपको ये कंसेप्ट तो यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे बोरोइंग होती है शेयर की एक्चुअली। अब मान लेते हैं ये जो मार्केट है, ये जो स्टॉक है, ये उल्टी डायरेक्शन में चल जाता है, इसके हिसाब से शॉर्ट सेलर के हिसाब से नहीं चलता है, वो चार सौ पे पहुंच जाता है स्टॉक तीन महीने बाद। अब उसका क्योंकि तीन महीने का पीरियड तो ओवर हो गया है, उसको लेंडर को स्टॉक तो वापस करने हैं, तो उसे चार सौ रुपए पे खरीदने ही पड़ेंगे। तो यहाँ पे वो बाई करेगा तीन महीने के बाद चार सौ रुपए पे और यहाँ पे उसका हो जाएगा पचास रुपए का लॉस। तो Short Selling के अंदर लॉस भी हो सकता है और फायदा भी हो सकता है। अब हम ये तीन महीने बाद की भी सिचुएशन समझ लेते हैं, आफ्टर थ्री मंथ्स क्या होगा। अब क्योंकि इस शॉर्ट सेलर को वहां पे shares खरीद के लेंडर को वापस करने हैं, तो एक और सेलर पिक्चर में आ जाएगा जिससे ये स्टॉक्स को खरीदेगा, उसको ऑब्वियसली पे करेगा ये चार सौ रुपए के हिसाब से, या, या तो चार सौ रुपए के हिसाब से या तीन सौ रुपए के हिसाब से। मार्केट अगर नीचे गई है तो वो तीन सौ रुपए का जो भी रेट है उसके हिसाब से परचेज करेगा, अगर चार सौ रुपए का रेट है तो उसके हिसाब से परचेज करेगा। एक बार इसके पास स्टॉक्स आ जाएंगे तो ये स्टॉक्स लेंडर को वापस कर देगा तीन महीने के बाद, और साथ में दस रुपए का जो उसने इंटरेस्ट प्रॉमिस किया था वो दस रुपए का इंटरेस्ट भी उसको वापस करना होगा तीन महीने के बाद। और अब देखिए नेट प्रॉफिट यहां पे कैसे होगा। पचास रुपए का प्रॉफिट तो इसको यहां से शॉर्ट सेलर को आया ही था, अगर तीन सौ रुपए पे चली जाती है मार्केट, साथ में दस रुपए का उसको यहाँ पे जो लेंडर को पैसा देना था वो इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा, तो उसका पर शेयर जो इसका फायदा हो रहा है वो करीब चालीस रुपए का हो रहा है। और अगर मार्केट उल्टी डायरेक्शन में जाती है, उसके हिसाब से नहीं जाती है, तो चार सौ रुपए पे अगर स्टॉक चला जाता है तो उस केस में उसका नेट लॉस हो जाएगा। पचास रुपए का लॉस तो उसका डायरेक्ट यहां से हो ही गया प्राइस डिफरेंस की वजह से, और दस रुपए तो उसको लेंडर को देने ही थे, तो यहां पे उसका टोटल लॉस हो गया साठ रुपए का। तो देखिए यहाँ पे मुनाफा तो चालीस का ही हो रहा है, लेकिन लॉस जो है वो साठ रुपए का हो रहा है, तो इसी वजह से यहाँ थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है। दूसरा, यहाँ पे जो मार्केट की डायरेक्शन है, आप ये समझ लीजिए कि नीचे जाने की जो डायरेक्शन होती है वो ज्यादातर कम होती हैं, ऐसे चांसेस ही कम होते हैं। आपको ये वाले जो मौके होते हैं ये हो सकता है दो साल में मिले, तीन साल में मिले, या फिर अगर रेगुलर बेसिस पे भी किसी स्टॉक के अंदर ज्यादा नेगेटिव न्यूज आ रही है तभी आपको मिलेंगे, लेकिन ऊपर जाने के जो मौके होते हैं वो हमेशा ज्यादा होते हैं। तो प्रोबेबिलिटी आपकी ऊपर जब मार्केट जाती है तो प्रॉफिट बनाने की ज्यादा होती है, Short Selling में प्रॉफिट बनाने की प्रोबेबिलिटी कम होती है। तो इसीलिए मैं दोबारा से आपको कह रहा हूं, जब आपको क्लियर ट्रिगर है, जब आपको एक्चुअली लग रहा है Stock Market नीचे जा रही है या कोई पर्टिकुलर स्टॉक जाने के नीचे काफी चांसेस हैं, तभी आप Short Selling कीजिए। तो ये तो हमने समझ लिया कि तीन महीने का या उससे ज्यादा का भी जो टाइम है, मतलब एक दिन से ज्यादा का कितना भी टाइम हो, वो लॉन्गर टर्म जो होता है उसमें ये Short Selling कैसे ऑपरेट होती है। अब हम इंट्राडे की भी बात कर लेते हैं कि अगर आप एक ही दिन के अंदर ट्रेड करना चाहते हैं तो Short Selling कैसे होती है। और इंट्राडे ही थोड़ी पॉपुलर है इंट्राडे के अंदर, क्योंकि लिक्विडिटी काफी हाई होती है, इसीलिए आप Short Selling काफी आसानी से कर सकते हैं, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। SLB Account वाली जो मैं मार्केट कह रहा हूं, Long Term वाली जो Short Selling की मार्केट है वो इंडिया में ज्यादा अच्छी डेवलप नहीं है। तो अभी हम इंट्राडे की बात कर लेते हैं। मान लीजिए ये बायर है और ये एक शॉर्ट सेलर है, और शॉर्ट सेलर को लगता है कि आज की डेट में सुबह सुबह वो, अब देखिए यहाँ पे जो टाइमलाइन है, टाइमलाइन ध्यान से समझ लीजिएगा कि नौ पंद्रह पे मार्केट खुलती है हमारी, और हमारे पास मैक्सिमम टाइम जो है वो साढ़े तीन बजे तक का ही होता है जब मार्केट खुलती है, तो एक ही दिन का आपके पास समय है। तो यहाँ पे इसको लगता है, जो भी ये शॉर्ट सेलर है उसको लगता है कि साढ़े तीन सौ से मेरे हिसाब से प्राइस नीचे जाना चाहिए, उसको लगता है तीन सौ चालीस तक जा सकता है, तो वो दस रुपए का मुनाफा कमाना चाहता है। अब साढ़े तीन से पहले जब भी ये तीन सौ चालीस का ट्रिगर उसका हिट हो जाएगा, उसका टारगेट हिट हो जाएगा, तो वो अपना मुनाफा यानी कि प्रॉफिट को बुक कर लेगा। तो यहाँ पे शॉर्ट सेलर क्या करेगा, पहले तो साढ़े तीन सौ के रेट पे शेयर को सेल कर देगा, और मान लेते हैं उसके हिसाब से ही मार्केट चलती है, और साढ़े तीन सौ का जो रेट है वो करीब दो बजे पहुंच जाता है। तो यहां पे क्या करेगा, वो उसको बाई बैक कर लेगा, और यहां पे अगर वो बाई बैक कर लेता है तो उसका दस रुपए का मुनाफा हो जाता है। लेकिन अब मुद्दे की बात आती है कि ये वाले शेयर्स तो उसके पास हैं ही नहीं, तो ये वाले शेयर्स कहां से आएंगे। अब Long Term में तो हमने देखा था कि लेंडिंग होती है, वहां पे आपको उधार लेने पड़ते हैं शेयर्स, लेकिन शॉर्ट टर्म में डिलीवरी तो आपको करनी ही नहीं है, आपको तो सेम डे पे ही ट्रेड हो जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक और बाइंग का ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, आप उन शेयर्स को सेम डे पे बाई कर लीजिए। तो यहां पे एक और सेलर पिक्चर में आ जाएगा, आप किसी भी सेलर से शेयर्स परचेज कर सकते हैं। तो आप उसको पैसे दे देंगे, आपने मतलब पैसे कितने देंगे, यहाँ पे तीन सौ चालीस का रेट है, तो लेट से यहाँ पे इसने तीन सौ चालीस में इस सेलर से खरीद लिए, और इस जो बायर को इसने बेचे थे वो लेट से तीन सौ।
पचास रुपए पे बेचे थे, तो ऑब्वियसली यहाँ पे उसका दस रुपए का मुनाफा हो गया था। लेकिन इंट्राडे में भी उल्टा भी तो हो सकता है, हो सकता है मार्केट उल्टी चली जाए और हो सकता है मार्केट साढ़े तीन सौ साठ पे चली जाए, यानी कि स्टॉक का जो प्राइस है वो तीन सौ साठ पे चला जाए। तो ऐसे केस में क्या होगा, उसको तीन सौ साठ पे ही खरीदना पड़ेगा और वहां पे हो जाएगा उसका दस रुपए का लॉस। और अब यहाँ पे हम समझते हैं एक दो कंसेप्ट और। मान लीजिए वो खरीदता ही नहीं है, मान लीजिए वो उसका लॉस होता ही जा रहा है, उसको लगता है कि जब तक मार्केट बंद नहीं होती मैं तब तक वेट करूंगा। तो ऐसे केस में क्या होता है कि ब्रोकर आपके लिए वेट नहीं करेगा, वो जनरली तीन पंद्रह या तीन बीस का अलग अलग ब्रोकर्स का टाइम होता है जब वो ऑटो स्क्वायर ऑफ कर देते हैं। जितने भी आपकी ओपन पोजीशंस होती हैं, अगर आपने सेलिंग पोजीशन ली हुई है तो ऑब्वियसली उसका एग्जिट बाइंग का जो है स्क्वायर ऑफ वो हो जाएगा, और अगर आपने कोई बाई पोजीशन ली है तो वो आपके शेयर्स सेल ऑफ हो जाएंगे अगर आप इंट्राडे में ट्रेड कर रहे हैं तो। सो ये तीन बीस का जो example ले रहा हूं मैं, ये Zerodha का example ले रहा हूं। तीन बीस पे आपका ऑटोमेटिक स्क्वायर ऑफ हो जाता है। तो अगर मार्केट ऊपर जा रही है और आपने शेयर्स बाई बैक नहीं करे तो आपका जो ब्रोकर है वो ऑटोमेटिकली स्क्वायर ऑफ कर लेगा, वो बाई बैक कर लेगा जितना भी उस टाइम पे मार्केट रेट चल रहा होगा। तो लेट से अगर मार्केट रेट रेट तीन सौ साठ रुपए का था तो आपको ऑब्वियसली यहाँ पे दस रुपए का लॉस हो जाएगा। तो अब दूसरा सवाल आता है कि क्या कोई ऐसा तरीका है कि हम इस अपने लॉस को लिमिट कर सकें, क्योंकि ये देखिए कितना भी शेयर प्राइस बढ़ तो सकता ही है, एक दिन के अंदर कोई उसकी लिमिट तो नहीं है। अब अगर हम अपने लॉस को लिमिट करना चाहते हैं, लेट से हम सोचते हैं कि तीन सौ पचपन के ऊपर मैं नहीं जाना चाहूंगा, मैक्सिमम मैं पांच रुपए का लॉस झेल सकता हूं, तो उस कंसेप्ट को हम कहते हैं स्टॉप लॉस। और लेट से अगर तीन सौ पचपन का जो नंबर है, तीन सौ पचपन का जो प्राइस है वो बारह बजे आपका हिट हो जाता है तो आपका ऑटोमेटिकली बाई हो जाएगा शेयर अगर आपने स्टॉप लॉस लगाया है तो। तो जैसे ही आपका स्टॉप लॉस हिट होगा आपका पांच रुपए का लॉस हो जाएगा और आपका जो प्रॉफिट होना था वो तो ऑब्वियसली नहीं होगा। अगर आप दोबारा से ट्रेड करना चाहते हैं यहाँ पे बारह बजे के बाद तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं। तो ये हमने Short Selling का कंसेप्ट तो समझ लिया। अब यहाँ पे एक कंसेप्ट और रह गया है, हो सकता है आपके दिमाग में भी ये सवाल आया हो कि तीन बीस तक अगर आपने लेट से स्क्वायर ऑफ नहीं करी पोजीशन, और हो सकता है ब्रोकर को भी वहां पे स्क्वायर ऑफ करने का टाइम ना मिले, तीन तीस का लेट से थ्री थर्टी का टाइम हो जाता है, तो उसके बाद क्या होगा? तो उसके बाद अगर आप नहीं खरीद पाते हैं शेयर को तो ऑब्वियसली जो आपने आपका जो बायर था जिसको आपने वो बेचे थे शेयर्स, आपके पास तो थे नहीं शेयर्स, तो बायर ने जिसने खरीदे थे उसको तो डिलीवरी मिलेगी नहीं। तो ऐसे केस में सेबी आपके ऊपर पेनल्टी लगा सकता है, लेकिन उस पेनल्टी से भी बचने के चांस होते हैं क्योंकि थ्री थर्टी से लेके फोर तक शेयर्स ऑक्शन में चले जाते हैं, थ्री थर्टी से फोर तक ब्रोकर्स मार्केट चलती है, तो जितनी भी ओपन पोजीशंस होती हैं ब्रोकर्स उन पोजीशंस को क्लोज करने की कोशिश करते हैं उस आधे घंटे के अंदर। तो अगर वो थ्री ट्वेंटी से थ्री थर्टी तक ऑटो स्क्वायर ऑफ नहीं हो पाता है तो भी थ्री थर्टी से लेके फोर ओ क्लॉक तक का भी ब्रोकर्स के पास टाइम होता है तो वहां पे वो अगर पोजीशन क्लोज कर पाते हैं तो ऑब्वियसली वहां पे रेट्स जो होंगे वो डिफरेंट टाइप के कोट होंगे। यहाँ पे शेयर्स की ऑक्शन चल रही है, यहाँ पे बाकी के ब्रोकर्स के पास अगर कोई शेयर मिल गया और जितना मर्जी वो दाम कोट करेगा उतने दाम पे आपको खरीदना पड़ेगा, और अगर आप नहीं खरीदेंगे तो जैसे मैंने पहला कहा सेबी आपके ऊपर पेनल्टी लगा देगा। तो इसीलिए अगर आप Short Selling प्लान करते हैं तो ध्यान रखिएगा, जो भी आपके ब्रोकर की डेडलाइन है जब ऑटो स्क्वायर ऑफ होता है उसके पहले पहले आपको शेयर्स खरीद लेने हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसका Part2 जरूर देखिएगा, मैं आपको लाइव डेमो दिखाऊंगा कि Short Selling हम कैसे कर सकते हैं। Zerodha का हम प्लेटफॉर्म यूज करेंगे। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। हो सकता है उनको भी Short Selling के ऊपर काफी कंफ्यूजन हो। अगर आपके कुछ सुझाव हैं इस वीडियो से रिलेटेड या चैनल से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।